अंतर जाती परवासी कर्मकार नियोजन एवं सेवा सर्थ विनियमन अधिनियम 1989 के अंतरगत जार्खन सरकार द्वारा परवासी मजदूर योजना या दूसरे राज में काम करने के लिए जाने वाले मजदूरों है तू स्राम निवजन परसिच्चन एवं कोसल विभाग के द्वारा निवंधित मजदूरों की मिर्तू या पूर्ण आसकत होने पर देड़ लाख रुपया और निवंधित मजदूरों की मिर्तू या पूर्ण आसकत होने पर एक लाख रुपया उनके आस्रितों को मिलने का परधा परन्तु धनबाद जिला धनबाद परखंड दच्छिन पंडर कनाली अंतरगत परसिया गाउं की रहने वाली चारुबला देवी के 26 वर्षिय पूत्र संकर मतो केरल मजदुरी करने के लिए गया हुआ था जहां इनकी मिर्तु 21 दिसंबर 2015 को हो गई थी लेकिन अभी तक उप दोरा आसरीतों को मिलने वाला मुजा इनको नहीं मिला है अभी तोनी के जे परवासी मुझदूर जे बाहर मिर्तु के रुपरांथ जे एक लाग रुपिया मिले उटा तोनी के मिलो लो इटा खादर तोनी आवेदन करो लो नाइ करो ले कुछ यहां जया देले सापर तो अभी तुम लो का घर कैसी चल रहा है आप लुग कहां काम करने के लिए गया थे करला अच्छा आपके साथ में कौन-कौन गया था मेरा साथ में हमार संकत क्या काम करते थे हो फिस कंपनी मसलेगा कितना दिन पहले गया थे पांस में अगा थे उसके बाद ही घटना हो जो पायुक के माइधम से जो मिलना चाहिए था उसके लिए अपलाई की है अब लोग हाँ हो ता अपलाई की है कब की है किसके थुरू की है तो मालिक है नहीं सब परशासन वाला जो उसका मिलना चाहिए वो मिलेगा सरकारी तरफ से मैं इस वीडियो को इसलिए बनाई चुकी चारूबला देवी मेरे परोस की गाउं की है और मैंने सोचा कि उनके इस विकट परिस्थिती में मैं उनकी थोड़ी सी मदद कर सकूं इसलिए मैं आप सभी वीडियो देखने वाले तमाम दर्शकों से अपील करती हूं कि आप धनबाद के सरम परावर्तन पदाधिकारी स्री कामेश्वर परसाद को संपर्क नंबर 9006139778 पर कॉल करके इस समस्या की जानकारी दे और चारूबला देवी को मुआजा दिलाने म मदद करें मैं भारती परसिया धनबाद जारखन से इंडिया अनहट के लिए